Hi everyone, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। रोज़ाना की तरह हम फिर आज एक नए चैप्टर के साथ आए हैं, जो हमारा जो पेटल्स बुक जो क्लास फिफ्थ में यूज होती है उसका फोर्टीन्थ चैप्टर है द Little Fire Tree, छोटा देवदार का पेड़। उसमें इस पेड़ की इच्छाओं के बारे में बताया गया है। उन स्टोरियों के माध्यम से मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश को किस तरह से इजीली पढ़ना बोलना सीखें मैं आपको सिखाने वाला हूं। अगर आप रोज़ाना हमारी वीडियो पाना चाहते हैं जो कि हम सुबह सात बजे लाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और पूरी वीडियो देखना शुरू करते हैं आज की story Little Fire Tree, छोटा देवदार का पेड़। वंस, एक बार, a magician was returning home, एक बार एक जादूगर घर वापस लौट रहा था। मैजिशियन जादूगर, रिटर्निंग घर लौटना, वापस लौटना, होम घर। एक बार एक जादूगर घर वापस लौट रहा था। ऑल ऑफ ए सडन, अचानक, it began to rain heavily, अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। He looked around for shelter, उसने आसपास शरण के लिए देखा। अराउंड आसपास, लुक्ड देखा, शेल्टर शरण, शरण स्थल जो रहता है। He looked around for shelter, उसने आसपास शरण के लिए देखा, छिपने के लिए। And saw a little fire tree, और एक छोटे देवदार के पेड़ को देखा। He ran there and took shelter, वह उसके पास गया और जाकर शरण ली। ये जो देवदार के पेड़ होते हैं एक छाते टाइप के होते हैं, इस पे जब ऊपर से बूंद गिरती है तो वो साइड को ढल जाती है, तो एकदम सीधे नीचे नहीं आती। सून, जल्द ही, इट स्टॉप्ड रेनिंग, जल्द ही बारिश रुक गई। The magician said to the tree, जादूगर ने पेड़ से कहा, थैंक यू, धन्यवाद। You have been kind to me, धन्यवाद कि तुम मेरे प्रति दयावान रहे। मतलब वो पेड़ उसको बचाए रखा बारिश से, तो उसके लिए जादूगर ने उन्हें धन्यवाद कहा। I would like to reward you, मैं तुम्हें पुरस्कार देना चाहूँगा। आस्क फॉर फोर विशेज़, चार इच्छाएं मांगो। उस जादूगर ने कहा चार इच्छाएं मांगो। And I will grant them, और मैं तुम्हें उन्हें दूंगा। सेड द मैजिशियन, ऐसा जादूगर ने कहा। जादूगर ने कहा कि धन्यवाद, आप मेरे ऊपर मेहरबान रहे। You have been kind to me, I would like to reward you, मैं आपको पुरस्कार देना चाहूँगा। आस्क फॉर फोर विशेज़, चार इच्छाएं मांग सकते हो, उस पेड़ से कहा। And I will grant them, और मैं तुम्हें उन्हें दूंगा। सेड द मैजिशियन, इस तरह से उस जादूगर ने कहा। The fire tree had needle like leaves and no birds ever made their nests in it. The fire tree had needle like leaves, जो देवदार का पेड़ था, उसकी सुई जैसी नोकदार पत्तियां थीं। And no birds ever made their nests in it, और किसी भी पक्षी ने आज तक उसके ऊपर अपना घर नहीं बनाया था, घोंसला नहीं बनाया था। नेस्ट होता है घोंसला। सो इट सैड, तो पेड़ ने कहा, I wish I had green leaves like my others friend. तो पेड़ ने कहा काश मेरे पास हरी पत्तियां होती जैसी मेरे बाकी दोस्तों के पास होती हैं। जैसे इसके पास हैं हरी पत्तियां, ऐसे की इसने इच्छा की और इस समय ये जो हैं इस टाइप की थी। Next morning its wish was granted, अगली सुबह उसकी इच्छा पूरी हो गई। Soon a goat came along and ate all the green leaves. अगली सुबह उसकी इच्छा पूरी हो गई और एक बकरी आई और सारी हरी पत्तियां खा गई। ये बकरी यहाँ हरी पत्तियां खा रही है क्योंकि पहले उसकी सुई जैसी पत्ती थी, बकरी नहीं खा पाती थी, और जब अच्छी मुलायम हरी पत्ती हो गई तो उसकी सारी पत्तियां बकरी खा गई। ओह डियर, अरे प्रिय, सेड द फायर ट्री, देवदार के पेड़ ने कहा, I wish I had gold leaves, काश मेरे पास सोने की पत्तियां होती। इस बार जो इच्छा की है उस पेड़ ने इच्छा की है कि काश मेरे पास सोने की पत्तियां होती। When the little fir tree woke up the next morning, जब छोटा देवदार का पेड़ अगली सुबह उठा, it was surprised to see the gold leaves, वह सोने की पत्तियां देखकर आश्चर्यचकित था। A man came along and stole all the gold leaves, एक आदमी आया और सारी सोने की पत्तियां चुरा कर ले गया। This time the fir tree said, इस बार जो देवदार का पेड़ था उसने कहा, I wish I had glass leaves, मेरी इच्छा है मेरी कांच की पत्तियां होती। इस बार जो उसकी तीसरी इच्छा है उसने मांगा कि मेरी जो पत्तियां हैं वो कांच की होती। Man do not steal glass leaves, जो आदमी हैं आदमी कांच की पत्तियों को नहीं चुराते, ऐसा उस पेड़ ने सोचा। At night the wind blew and all the glass leaves broke, रात को हवा चली और सारी कांच की पत्तियां टूट गईं, क्योंकि आपस में जब वो टकराई तो सारी टूटनी जायज़ थी। ये था वो पेड़, और पहले जो इसके बाकी मित्र पेड़ थे वो ये खड़े हैं, इसकी सारी पत्तियां टूट के गिर गई हैं। द फायर ट्री सैड, देवदार के पेड़ ने कहा, I want my old needle like leaves back, देवदार के पेड़ ने कहा मैं अपनी पुरानी सुई जैसी नोकदार पत्तियों को वापस चाहता हूँ। सो दैट, ताकि, Goats do not eat them, ताकि बकरियां उन्हें खा ना सकें। Man can not steal them, ताकि आदमी उन्हें चुरा ना सकें। And wind can not break them, और हवा उन्हें तोड़ न सके। इस बार जो उसने चौथी इच्छा मांगी, जैसा वो पहले था वैसा का वैसा ही मांग लिया। The tree went to sleep, पेड़ सो गया। And it woke up the next morning, जब अगली सुबह यह उठा। Its needle like leaves were back again, उसकी सुई जैसी पत्ते फिर से वापस आ गए थे जब वो सो के उठा। ये हमारी आज की स्टोरी थी और इस स्टोरी का सार क्या है, इस स्टोरी का सार हम देखते हैं। You should be happy with what you have. आपके पास जो है उससे आपको खुश होना चाहिए, कभी भी इतना निराश नहीं होना चाहिए कि मेरे पास सब कुछ होने के बाद भी मेरे पास कुछ नहीं है। तो आशा करता हूँ आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। इसके साथ कुछ इसके वर्ड हैं जो वर्ड प्रोनाउंसिएशन और मीनिंग है। उससे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करना, एक दोस्त को सजेस्ट ज़रूर करना और उनसे सब्सक्राइब के लिए बोलना, जिससे मुझे काफ़ी मोटिवेट मिलता है। और कमेंट ज़रूर कीजिए किस तरह की आपको ये स्टोरी लगी, और साथ ही साथ लाइक भी कर लेना। अब हम ये जो इसके अंदर टफ वर्ड आए थे वो देख लेते हैं। New words, word pronunciation, meaning और first form of the verb. और जो ये वर्ड हैं इनसे जब फर्स्ट फॉर्म बनती है तो उनका क्या अर्थ होता है, तो शुरू करते हैं। मैजिशियन, मैजिशियन होता है एक नाउन है, मैजिशियन होता है जादूगर। रिवार्ड पुरस्कार, इसको क्या पढ़ते हैं, ये इसका प्रोनाउंसिएशन होता है। रिवार्ड, रिवार्ड ये होता है पुरस्कार। विश, विश होता है इच्छा। सरप्राइज्ड, सरप्राइज्ड होता है आश्चर्यचकित हुआ। स्टोल, वहाँ पत्ती स्टोल की थी यानी चुराई, स्टोल चुराया। ब्रोक, ब्रोक होता है टूट गया। अब जैसे ये हैं, ये सेकंड फॉर्म में यूज हुई हैं, इनकी फर्स्ट फॉर्म क्या थी, जैसे सेकंड फॉर्म पास्ट मतलब पास्ट में घटित हुआ चुराया, प्रेजेंट में स्टिल चुराना, ब्रेक टूटना, और सरप्राइज का आश्चर्यचकित हुआ, और प्रेजेंट में क्या होगा सरप्राइज आश्चर्यचकित होना। अगर आप चाहते हैं मैं इन चैप्टरों की एक्सरसाइज भी कराऊं, जो इसकी ग्रामर एक्सरसाइज होती है वो मैं आपको कराऊंगा अगर आप बोलते हैं तो, क्योंकि हम जब चैप्टर सारा पढ़ रहे हैं तो एक्सरसाइज भी हम इजीली कर सकते हैं। और जैसे आपने ये चैप्टर पढ़ लिया मेरे साथ, अब आप इसकी एक्सरसाइज करेंगे तो आप इसको आराम से कर सकते हैं। तो मिलते हैं कल एक नई स्टोरी के साथ, और आशा करता हूँ कल आपके लिए मैं काफ़ी कुछ लाऊंगा नए चैप्टर्स जैसे पैसिव वॉइस और ट्रांसलेशन और टाइम एंड टेंस के जल्दी आने वाले हैं। Thanks for watching this video, have a nice day.